नमस्कार, मैं Dr.Hemant sharma आज आपको लीवर ट्रॉमा के बारे में बताने जा रहा हूं या लीवर इंजरी। ठीक है, तो इस वीडियो के माध्यम से हम समझेंगे जब भी लीवर में चोट लगती है, ठीक है, लीवर में चोट लगती है तो क्या-क्या सिम्टम्स आएंगे, कैसे उसको ट्रीट करें, ठीक है, और क्या इन्वेस्टिगेशन करें। तो स्टार्ट करते हैं लीवर ट्रॉमा। जो लीवर ट्रॉमा और लीवर इंजरी है वो दो तरीके की हो सकती है। पहली ब्लंट फोर्स कोई भी आया, ठीक है, ब्लंट फोर्स लीवर के लिए ब्लंट फोर्स, या दूसरी हो सकती है पेनेट्रेटिंग, कोई गन शॉट वुंड हो सकता है, कोई चाकू मार दिया हो और लीवर पे इंजरी आई हो, या आप कार में थे, तो ब्लंट और पेनेट्रेटिंग, ठीक है, ये दो तरीके की लीवर इंजरी है। अब लीवर इंजरी मोस्ट कॉमन होती है ब्लंट ट्रॉमा एब्डोमेन में, second most common. First most common is splenic injury. Penetrating में लीवर इंजरी मोस्ट कॉमन होती है। उसका कारण क्या है? पेनिट्रेटिंग इंजरी में लीवर इंजरी मोस्ट कॉमन क्यों है? उसका कारण होता है लीवर का साइज बहुत बड़ा है, तो इस वजह से लीवर इंजरी कॉमन होती है। लीवर रिब्स के बीच में रहता है और बच्चों में लीवर इंजरी ज्यादा देखी जाती है। क्यों? क्योंकि रिब्स बच्चों के मोबाइल होते हैं, ठीक है, प्रॉपरली डेवलप नहीं होते, तो छोटे बच्चों में लीवर इंजरी ज्यादा देखी जाती है। जो लीवर ट्रॉमा है, ठीक है, या लीवर इंजरी है, इसमें क्या होता है कि हम पेशेंट का ई फास्ट करके देखते हैं, E FAST extended focused assessment sonography in trauma, ठीक है। तो ई फास्ट जब हम देखेंगे, जब हमारे पास पेशेंट इमरजेंसी में आएगा उस समय, तो ई फास्ट में पेरीहेपेटिक रीजन में, पेरिटोनियल कैविटी में अगर कोई ब्लीडिंग है, फ्लूइड है, तो वो दिखेगा। अब इसमें ये 45 मिनट्स पे रिपीट होता है ई फास्ट। कई बार हो सकता है पहले ब्लीडिंग कम थी, बाद में बढ़ गई हो, तो प्राइमरी सर्वे का ये एक पार्ट है एटीएलएस के बेसिस पे। अब इसमें दो तरीके होते हैं कि हम देखेंगे पेशेंट हेमोडायनेमिकली स्टेबल है या अनस्टेबल है। स्टेबल मतलब BP, pulse, saturation, everything is okay, patient stable है, ठीक है। ई फास्ट नेगेटिव है तो कुछ नहीं करना। ई फास्ट पॉजिटिव है पेरीहेपेटिक क्वाड्रेंट के अंदर, तो उसमें हम देखेंगे पेशेंट स्टेबल है तो सीईसीटी टॉर्सो पे जा सकते हैं या CECT whole abdomen single phase या डुअल फेस हम करा सकते हैं स्टेबल पेशेंट में। तो उसमें सीटी के अकॉर्डिंग हमें ग्रेडिंग पता चलता है कि ये first grade, second grade, third grade, fourth grade, fifth grade. A A S T American Association Surgery Traumas में बताया गया है, ये एक क्लासिफिकेशन है कि कैसे लीवर ग्रेडिंग की जाए इंजरी। अगर पेशेंट स्टेबल है तो लीवर ग्रेडिंग के लिए जाएगा सीईसीटी में। सीईसीटी में क्या फाइंडिंग होती है, सीईसीटी क्या हेल्प करेगा? सीईसीटी में हम ग्रेडिंग देख सकते हैं, कोई अदर ऑर्गन का इंजरी है वो रूल आउट कर सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा कोई एक्स्ट्रावासेशन है वो देख सकते हैं, कोई सूडो एन्यूरिज्म है वो सीईसीटी में हम देख सकते हैं।
ठीक है, एक होता है पेशेंट अनस्टेबल, पेशेंट स्टेबल नहीं है, वाइटली है ना, और अब फास्ट किया हमने वो पॉजिटिव है, तो इस केस में हमें सीईसीटी पे नहीं जाना है। अगर पेशेंट अनस्टेबल है तो उसमें एक्सप्लोरेटरी लैप्रोटॉमी ऑपरेशन किया जाएगा, बड़ा चीरा लगा के। अगर पेशेंट अनस्टेबल है, एक लीटर क्रिस्टलॉइड देने के बाद और ब्लड ट्रांसफ्यूजन करने के बाद भी, तो हमें तुरंत एक्सप्लोरेटरी लैप्रोटॉमी करना है पेशेंट का। कोई वेट, कोई डिले, कोई सीटी, कोई अदर इन्वेस्टिगेशन रिकमेंडेड नहीं है। ठीक है, अब पेशेंट स्टेबल है तो सीटी में हमें कैसे पता चलेगा ग्रेडिंग, ग्रेड वन क्या है, टू क्या है, थ्री क्या है, इनको कैसे ट्रीट किया जाए। देखो ग्रेड वन में होता है आपका सबसे पहले सब कैप्सुलर कॉन्ट्यूजन, जो लीवर के पास है सब कैप्सुलर, उसमें कॉन्ट्यूजन होता है, कितना होगा, टेन परसेंट से कम, अप टू टेन परसेंट। उसके अलावा पैरेन्काइमल लैसरेशंस होगा लीवर का, जो कि होगा लेस देन वन सेंटीमीटर। तो ये हो गई आपकी ग्रेड वन। अब ग्रेड वन को ट्रीट कैसे किया जाएगा? ग्रेड वन को ट्रीट नॉन ऑपरेटिव मैनेजमेंट होता है, जिसे हम कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट भी कह सकते हैं, तो उससे ग्रेड वन का ट्रीटमेंट होगा। अब आता है grade two. Grade two liver injury क्या है? ग्रेड टू लीवर इंजरी के अंदर सेम रहेगा सब कैप्सुलर हेमाटोमा, पर इसमें 10 परसेंट से लेके 50 परसेंट तक सब कैप्सुलर हेमाटोमा हमें सीटी स्कैन में दिखेगा। उसके अलावा जो पैरेन्काइमल लेसरेशन है वो रहेगा आपका वन टू थ्री सेंटीमीटर्स। उसके अलावा हम इसमें सेकंड ग्रेड में एक और चीज फाइंड आउट करते हैं, वो है इंटर पैरेन्काइमल हेमाटोमा, जो कि टेन सेंटीमीटर से कम डायमीटर में होगा। तो इस टर्म को हम बोलेंगे आपका क्या, ग्रेड टू इंजरी। ठीक है, तो ये भी कंजर्वेटिव ही मैनेज होगी, मतलब दवाइयों से ही ट्रीट करना है, इसमें आपको एक्सप्लोरेटरी लैप्रोटॉमी नहीं करनी है अगर पेशेंट स्टेबल है तो, क्योंकि सीटी में जब ही गया जब वो स्टेबल है फास्ट पॉजिटिव के बाद। ये हो गया आपका क्राइटेरिया ग्रेड सेकंड। अब होता है ग्रेड थ्री। ग्रेड थ्री में क्या होगा, आपका सब कैप्सुलर हेमाटोमा होगा, ठीक है, पर मोर देन फिफ्टी परसेंट होगा, पचास परसेंट से ज्यादा ग्रेड थ्री में। उसके अलावा जो इंटरपैरेन्काइमल हेमाटोमा है वो टेन सेंटीमीटर से ज्यादा डायमीटर में होगा। उसके अलावा जो इंटरपैरेन्काइमल लेसरेशंस हैं वो रहेगा आपका मोर देन थ्री सेंटीमीटर्स, ठीक है, और लीवर के अंदर ब्लीड होगा, लीवर के पास ही रहेगा, लीवर के अंदर ही ब्लीडिंग, एक्टिव ब्लीड रहेगा। ये भी जाएगा conservative treatment, non operative management, कोई ऑपरेशन कोई सर्जरी इंडिकेटेड नहीं है ग्रेड थ्री तक। उसके अलावा अब हम आते हैं ग्रेड फोर पे। तो इसमें क्या होगा, आपका जो लीवर पैरेन्काइमा है 25 टू 75 परसेंट डीवास्कुलराइजेशन हो जाएगा उसमें, और जो ब्लीडिंग है वो पेरिटोनियल कैविटी वगैरह में भी स्प्रेड रहेगी, रेट्रोपेरिटोनियम में भी रहेगी। तो ये है आपका ग्रेड फोर इंजरी। अब ग्रेड फाइव इंजरी होता है, तो ग्रेड फाइव इंजरी में more than 75 percent of liver lobes parenchyma डीवास्कुलराइजेशन, ठीक है। तो और इसमें जो ब्लीडिंग है वो आपकी इंफीरियर वेना केवा में हो सकती है, हिपैटिक वेन्स में हो सकती है, जक्स्टा ग्लोमेरुलर में हो सकती है, जक्स्टा हिपैटिक में हो सकती है, sorry not glomerular, it is hepatic bleed हो सकता है। तो ये आपका हो जाएगा जोन फोर का ब्लीडिंग, जो कि रेट्रोपेरिटोनियल में मैं आपको बताऊंगा। इनमें एक्सप्लोरेशन करना पड़ता है ग्रेड फाइव ग्रेड फोर के अंदर। कुछ केसेस में कंजर्वेटिव से भी ठीक होते हैं। अब बात करते हैं मैनेजमेंट की। जो पेशेंट अनस्टेबल है, ई फास्ट पॉजिटिव है, अनस्टेबल मतलब शॉक में है, वाइटली स्टेबल नहीं है, in spite of all efforts providing one litre Ringer lactate और क्रिस्टलॉइड्स एंड ब्लड, उसके बाद हम इसमें पेशेंट को यूज करेंगे मैसिव ब्लड ट्रांसफ्यूजन प्रोटोकॉल। सबसे पहले इसमें तीन चीजें फॉलो होती है ट्रीटमेंट में, push, pack and Pringle manoeuvre. Push means liver lacerations push together, साथ में लेंगे और सूचरिंग की जाएगी उसको, haemostasis suture, mattress suture with और माइनस हेमोस्टेसिस एजेंट। उसके अलावा पैक में होता है लीवर पैकिंग करेंगे। लीवर पैकिंग में ऑल फोर क्वाड्रेंट्स को पैक करेंगे। उसके बाद हम एक एक हटा के देखेंगे कहाँ से ब्लीड है, उस ब्लीड को क्लोज किया जाएगा, कॉटरी से क्लोज कर सकते हैं या फिर आप लाइगेट कर सकते हैं, ठीक है। इससे भी ब्लीडिंग कंट्रोल नहीं हो रही है तो फिर हम जाएंगे प्रिंजल मैनोवर पे, जो कि हिपैटोड्यूडेनल लिगामेंट्स को जब हम प्रेस करेंगे तो उसमें कॉमन बाइल डक्ट प्रेस होगी, पोर्टल वेन प्रेस होगी, उसके अलावा कॉमन हिपैटिक आर्टरी प्रेस होगी। पर इसे करने के बाद मैनोवर को बताया गया ऑक्लूजन कब तक होगा, ऐसा कोई स्पेसिफिक स्टडी तो नहीं है, पर पंद्रह से नाइन्टी मिनट्स के दौरान ब्लीडिंग स्टॉप होती है। अब आप सोचेंगे इससे तो लीवर को इंजरी हो जाएगी, पर इसमें डरने की जरूरत नहीं है। लीवर को डुअल सप्लाई होता है, पोर्टल वेन से भी रहेगा, ठीक है, आर्टरीज से भी रहेगा, तो इस वजह से लीवर कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा। पर अब इसके बाद भी अगर ब्लीडिंग नहीं हो रही है, रुक रही है, रुक और ब्लीडिंग कंटिन्यूअस है, तो फिर हमें आगे फर्दर मैनेजमेंट पे जाना पड़ेगा। उसमें हो सकता है कि राइट और लेफ्ट हिपैटिक आर्टरी से ब्लीड हो रहा हो तो उनको लाइगेट हम कर सकते हैं। अगर हिपैटिक राइट और लेफ्ट आर्टरी को लाइगेट कर देते हैं तो भी लीवर कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा, क्योंकि पोर्टल वेन से उसको सप्लाई मिलेगा जो कि ब्लड प्रोवाइड करेगा, तो लीवर कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा। उसके अलावा हिपैटिक वेन से है तो हिपैटिक वेन्स का लाइगेशन कर सकते हैं, आर्टरी का लाइगेट कर सकते हैं। अगर जान लें कि फोर्थ जोन जो कि इंफीरियर वेना केवा का है, जो कि एक डेंजरस जोन है, उसको कभी भी हाथ नहीं लगाना है। इंस्पाइट कि आपके ये सारे एफर्ट्स जो मैंने बताए वो फेल हो जाए, उसके बाद भी पेशेंट वाइटली स्टेबल नहीं हो रहा है, तो हम उस जोन को एक्सप्लोर करेंगे और उसके अंदर हम कर सकते हैं रोबोवैक। रोबोवैक क्या है? ये है REBOVAC, R for resuscitation, E for endovascular, O for occlusion in vena cava, ठीक है। या फिर बलून टेम्पोनाड हम यूज कर सकते हैं, शंट हम यूज कर सकते हैं, श्रॉक शंट, एट्रियोकेवल शंट यूज किया जा सकता है। तो ये सब ट्रीटमेंट स्ट्रेटजीज हैं, हर सेंटर पे ये नहीं होते हैं।
हाँ, अब पेशेंट को ट्रीटमेंट का केयर है, हाई फाई सेंटर पे ही पेशेंट ट्रीट होगा जहाँ पे ये सारे फैसिलिटीज अवेलेबल हो, अदरवाइज पेशेंट की लाइफ को डेंजर रह सकता है। पर मोस्टली लीवर इंजरीज का जो कॉन्सेप्ट है वो दवाइयों से ही मैनेज किया जा सकता है, in spite of grade four injury. कई बार ये कंजर्वेटिव भी ठीक होते हुए देखे हैं क्लिनिकली। तो लीवर रीजनरेट भी होता है, इसमें लोबेक्टोमी भी की करनी पड़ सकती है अगर बहुत ज़्यादा डेंजरस ब्लीडिंग है तो। अगर वीडियो अच्छा लगता है, लीवर ट्रॉमा आपको समझ में आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और ऐसे ही वीडियोस जानने के लिए आप कमेंट में लिख सकते हैं। तो ये एक ट्रॉमा की ATLS की सीरीज है जो मैंने स्टार्ट की है फर्स्ट टाइम, क्योंकि ऐसे वीडियोस आपको मिलेंगे नहीं जो इस तरह से इतना डिटेल में एक्सप्लेन करें। Thank you, धन्यवाद, गुड बाय, नमस्कार।